हेलो दोस्तों कैसे हो आप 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 सब अच्छे होंगे मैं हूँ कबल जीत कुमार स्वागत है आपके अपने चैनल के के मकाइनिक पर तो आज हम इस वीडियो में बताने वाले हैं कि जो हीरो की आई स्मार्ट 110 सिसी बाइक है उसका टाइम इन चैन काफी आवाज करता है तो उस आवाज को कैसे खदम करें और टाइम इन चैन लगाने का सोट कर तरीका भी हम इस वीडियो में बताएंगे तो प्लीज वीडियो के लाज तक बने रहें अगर वीडियो पसंद आए तो लाइक करें सेयर करें चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब भी जरूर करें तो च के पास आई स्मार्ट 110 इसी बाइक है या फिर हमारे मकैनी भाई हैं तो हमें नहीं लगता कि उनको बताना पड़ेगा कि इसका टाइम इंचेन कितनी जल्दी आवाज करना शुरू कर देता है और जब टाइम इंचेन आवाज करेगा तो टाइम इंचेन बदलना भी पड़ होता है कि आप इसका पहले हेड उतारेंगे और हेड उतार के ही हेड खोलने के बाद ही आप इसका टाइम इंचेन डाल सकते हैं वह इसलिए क्योंकि इसके सिलेंडर में एक चैन गाइट लगा हुआ होता है वह बिना आप चैन गाइट खोले आप टाइम इंचेन नहीं डाल लगाने के लिए आपको गायड निकालना पड़ेगा और गायड निकालने के लिए आपको हेड खोलना पड़ेगा और हेड खोलने के लिए अगर आप मेकैनिक होंगे तो जानते होंगे कि हेड खोलने के लिए पहले कारबेटर खोलो फिर सैलेंसर खोलो काफी ताम जाम हो जा तो वो सही नहीं होता है, और लोग बताते हैं कि रोलर डाल देने से आवाजे बंद हो जाती है, यह गलत है, कियोंकि अगर रोलर इसके लिए बैतर होता है, तो कंपनी खुद इसके गाइट के जगह रोलर ही लगा के देती, तो roller से भी अब आज कुछ दिने में शुरू हो जाता है तो इसके लिए इसका guide ही बहतर होता है हलाकि timing chain इस guide का minus point है कि timing chain जल्दी खराब होता है लेकिन ऐसा नहीं कि इसके लिए roller सही है roller जिम्यदार है नहीं इसमें guide ही सही रहता है और रही बात timing chain लगाने के लिए जो head खोलना पड़ता है तो उसका भी solution आपको इस video में मिल ही जाएगा क्योंकि timing chain लगाने के लिए आपको head उतारने की कोई जरूत नहीं है और हम बीना head उतारे ही इस video में हम timing chain आपको लगा के दिखाएंगे यह देख सकते हैं यह नया timing chain आपने ले लिया है और बीना head खोले timing chain लगाने के लिए आपको timing chain को इसके joint से छटकाना पड़ेगा कुछ tools जैसा कि आप देख रहे हैं ऐसा tools आप भी बना के और timing chain को जो है इसके joint पर से अलग कर सकते हैं जैसा कि मैं करके दिखा रहा हूं आप देख सकते हैं हमने कितने असानी से इसके timing chain को अलग कर लिया है और इसके पूराने timing chain को भी हम ऐसे ही अलग कर लेंगे इसी tools के मदद से इसके लिए आपको बाइक को लेटाना होगा कर दो जैसा कि आप वीडियो में देख सकते हैं हमने पुराने timing chain को भी अलग कर लिया है और अब हम इसके पुराने timing chain में नए timing chain को एक पतले तार से जोड लेंगे जैसा कि आपको वीडियो में दिखाया गया है बहुत ही आसान तरीकों से और जोडने के बाद आपको खीच के इसको जो है पुराने timing chain को निकल के नए timing chain को लगा देना है अब देख सकते हैं हमने पतले वायर से जोड के पुराने timing chain के साथ हम नए timing chain को खीच के इसमें लगा लेंगे अब देख सकते हैं नया timing chain अंदर लग चुका और पुराना timing chain हमारा बाहर आ चुका है अब हम इसको काट के निकाल लेगे और फिर नए टाइम इंचैन को जोड भी लेंगे हमने नए टाइम इंचैन को जोड लिया है और ऐसा नहीं है कि आपको टाइम इंचैन चटका देने से ऑफिर ताइम इंचैन कम जोड हो जाएगा या फिर खराब हो जाएगा अएसा कोई दीक करते हैं वह जैसे रिपीट था हैं इसे हम इसको रीपीट भी कर लेंगे अच्छे से और आप देख सकते हैं हमारा टाइम इंचैन इसमे लग चुका है और अब हम इसको बान देंगे टाइमिंग चैन लगके रेडी हो चुका है इसके सारे नटबॉल्ड को टाइमिंग को भी मिला के अच्छे से टाइट कर लेंगे यह छोटा रोलर भी हम बैठा लेंगे छोटा रोलर अगर कटा रहेगा तो उसको बदल देंगे गर इसके साथ लूंज इस्प्रिंग लगाना है और काफ हैं जो होते हैं जो मेकेनि Espionig होते हैं वो इसके टाइम इंजेन के आवाज को बंकरने के लिए हार्ड प्रिंग लगा देते हैं जिसके कारण टाइम एंचेन जली खराब हो जाती है तो नया जब भी आप टाइम एंचेन डालें उसके साथ लूज इस प्रिंग आपको लगाना है जैसा कि हमने लगाया अब हमने इसके प्लेट को भी टाइड कर लिया है यह सिल्फ गियर है बड़ा गियर है यह छोटा गियर है इसको भी हम अच्छे से बैठा लेंगे और सब नट बोल्ड अच्छे से टाइड करने बाद इसका मैगनेट भी हम लगा लेंगे और मैगनेट को अच्छे से बढ़िया से टाइड कर लेंगे जैसा कि अब वीडियो में देख सकते हमने मैगनेट को अच्छे से टाइड कर लिया है और केम इस पाकिट कवर को भी हमने लगा लिया है और लगे हाथ हमने टाइड भी अच्छे से मिला लेना है क्योंकि टाइड लूज रहेगी तो भी आवाजे आएंगी तो टाइड भी आपको अच्छे से मिला लेना है टाइड भी हमने अच्छे से सेट कर लिया है अब हम इसका मैगनेट कवर क्वाइल के साथ बान लेंगे और सारे नटबोल को अच्छे से टाइड कर लेंगे टाइड करने के पाद इसका जो न्यूंट्रल का कनेक्शन दे देंगे और आलमेचर कॉयल का भी कनेक्शन अच्छे से जोड लेंगे अब हम इसको स्टाइड करके इसकी आवाज आपको सुनाते हैं तो हमें उम्मीद है कि ये वीडियो आपको पसंद आई होगी अगर वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक शेयर चैनल को सब्सक्राइब करें मिलते हैं नेक्स वीडियो में तब तक के लिए गुडबाई